हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा Exercise 5.3 का क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे एक बार अपने NCERT मैथ में। ए सम ऑफ रुपीज़ 700, एक टोटल रुपीज़ है हमारे पास 700, is to be use to give 7 cash prize to students of a school for their overall academic performance. If each prize is rupees 20 less than its preceding prize, find the value of each of the prize. अब यहाँ पे देखेंगे बेटा क्या है, टोटल रुपीज़ 700 है। आपकी क्लास में मान लिया टॉप 7 पोजीशंस को हमने वो 700 रुपीज़ क्या करने हैं, डिवाइड करने हैं। तो उसने क्या कहा है, जो फर्स्ट वाला बच्चा होगा ना, फर्स्ट वाले बच्चे को जितने रुपए हम देंगे, सेकंड वाले को उससे 20 कम देंगे, 20 रुपीज़ लेस देंगे। थर्ड वाले को सेकंड वाले से 20 लेस, फोर्थ वाले को उससे 20 लेस। तो हमने ये बताना है कि बेटा फर्स्ट वाले को कितने रुपए दिए, सेकंड वाले को कितने दिए और थर्ड वाले को कितने रुपए दिए। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले सबसे पहले क्या करना पड़ेगा बेटा, हमें फर्स्ट स्टूडेंट का प्राइस एज्यूम करना पड़ेगा। तो क्या करते हैं, लेट सॉल्यूशन देखते हैं इसका। Let the price of first student, जो स्टूडेंट फर्स्ट आया है उसका प्राइस मान लेते हैं, मान लिया मैंने P। आप कुछ भी मान सकते हैं, X Y Z A B C D, जो भी आपको आपका दिल हो वो एज्यूम कर सकते हो। फर्स्ट स्टूडेंट का प्राइस है P rupees. तो the price of second student, अभी बताया था मैंने कि फर्स्ट वाले से कितने रुपए लेस है बेटा, ट्वेंटी रुपीज़, तो P minus twenty हो जाएगा, कोई दिक्कत। Next the price of the third student, third student का प्राइस क्या हो जाएगा, P minus twenty minus twenty, तो मतलब क्या आ गया, सेकंड का P minus twenty है तो इसमें से ट्वेंटी और लेस कर दिया तो कितना आ गया, P minus forty, इस तरीके से। तो अब यहाँ पे एक एक एपी फॉर्म होगी बेटा, क्या है, P comma P minus twenty और कोमा P minus forty, इस तरीके से। अब हमने एपी से इस क्वेश्चन को करना है तो क्या करना है, यहाँ पे फर्स्ट टर्म देखेंगे बेटा क्या है, ए is equal to क्या है हमारी P, कॉमन डिफरेंस क्या होता है, second term minus first term, second term क्या है P minus twenty और माइनस पी करेंगे तो क्या हो जाएगा, P से P cancel, तो क्या बच गया माइनस का ट्वेंटी। बेटा इस तरीके के क्वेश्चन में ना ये चीज़ ध्यान रखनी है, कई बार बच्चे ना माइनस को लेना भूल जाते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट पॉजिटिव वैल्यू ले लेते हैं, वहीं से हमारा क्वेश्चन क्या हो जाता है रॉन्ग। और n की वैल्यू क्या गिवन है, n is equal to given है सेवन, क्योंकि सेवन स्टूडेंट्स में हमने उस प्राइस को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तीनों वैल्यू आ गई हमारे पास। अब क्या करना है, सम का फॉर्मूला लगाना है, क्योंकि हमें टोटल रुपीज़ गिवन है, एस एन गिवन है कितना है सेवन हंड्रेड रुपीज़। तो S N is equal to N by two into two A plus N minus one into D.
आई होप क्लियर है। एस एन की जगह वैल्यू पुट करेंगे बेटा seven hundred is equal to N की जगह seven by two into two into A की जगह P plus seven minus one into D की जगह क्या पुट करेंगे, माइनस का ट्वेंटी। सारी वैल्यूज हमने पुट कर दी। अब इसको क्या करेंगे, सोल्व करेंगे। सेवन से इसको डिवाइड किया तो कितना आ गया, hundred is equal to one by two into two P plus seven minus one क्या होगा, सिक्स मल्टीप्लाई माइनस ट्वेंटी। तो क्या आ गया यहाँ पे, hundred equal to one by two into two P minus six two जा वन ट्वेंटी। अब यहाँ पे वन बाई टू मल्टीप्लाई में अंदर करेंगे इसको, तो टू है, टू से इसको क्या हो जाएगा बेटा डिवाइड, तो hundred is equal to divide किया ये टू पी को टू से डिवाइड करेंगे तो पी, और वन ट्वेंटी को डिवाइड किया टू से क्या आ गया माइनस का सिक्सटी, माइनस सिक्सटी को लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे इसको, तो क्या हो जाएगा hundred plus sixty equal to P. तो पी की वैल्यू जो आ गई वो क्या आ गई वन सिक्सटी रुपीज़। मतलब फर्स्ट स्टूडेंट का प्राइस आ गया हमारा वन सिक्सटी रुपीज़। तो क्या लिख देंगे, price of first student, P assume किया था तो कितने रुपये आ गया बेटा वन सिक्सटी रुपीज़। तो ऐसे ही सेकंड स्टूडेंट का क्या हो जाएगा, इससे ट्वेंटी लेस तो क्या हो गया वन फोर्टी। थर्ड का क्या हो जाएगा हमारा वन ट्वेंटी। फोर्थ का क्या हो जाएगा बेटा, इससे ट्वेंटी लेस हंड्रेड। फिफ्थ का क्या हो जाएगा हमारा एट्टी, और सिक्स्थ का सिक्सटी, और सेवन्थ स्टूडेंट को जो प्राइस मिलेगा वो क्या मिलेगा फिफ्टी रुपीज़। ये सारी वैल्यूज़ हमने क्या करनी है, कैलकुलेट करके दिखानी है। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। सारी वैल्यूज़ हमने कैलकुलेट कर ली यहाँ पे, इनका टोटल करके देखेंगे तो वो क्या आएगा सेवन हंड्रेड आएगा। तो इस क्वेश्चन में कहीं पे भी डाउट हो, कोई कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट कीजिए। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें और अच्छा सा कमेंट करें, लाइक करें। Thank you students.